हालो स्टुडेंट्स, आज हम लोग अनालिसिस करेंगे, डिस्कस करेंगे, जो कल टेस्ट हुआ है, अर्थात 29 तारीकों जो लाइब्रेरियन का टेस्ट हुआ है, All India Free Full Mock Test, Set No.10 था ये, किसके लिए था ये, RPSC Librarian Grade 2 के लिए, ये 29 जुलाई को सुबह 10 बजे से स्टार्ट हुआ था, और 30 जुलाई को सुबह 10 बजे खतम हो गया है, तो एक क्विक जो है, इसका अनालिसिस करेंगे हम लोग, कि इसका रिव्यू क्या रहा था, या किस तरीक से आप लोगों की परफॉर्मेंस इसमें रही है, मैं बात करूंगी, अगर अप्लिकेशन डाउनलोड करने की, तो 6629 स्टुडेंट्स जो है, वो इस बैच के अंदर, याने की Library Science नाम के बैच के अंदर हैं, जिसमें से 223 स्टुडेंट्स ने इस टेस्ट को दिया है, लास् 53 स्टुडेंट्स ने दिया, जो average timing था इस टेस्ट को करने के लिए, वो था 43 मिनट अर्था 43 मिनट और average जो grade आया है, वो आया है B, ठीक है, average जो grade आया है, वो क्या आया है, B grade और average score जो आया है, वो 300 में से 160.57 आया है, अगर हम लोग देखने का प्रयास करें, तो यह हमारे grade 1 है, ये हमारे grade 2 है, ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है और ये हमारे grade 6 भी है, अर्थाद ये वाले जो है वो A है ये B है, ये C है, ये D है, ये E है और बहुत सारे ऐसे हैं जिनके पास 0 या फिर below 0 marks भी आए हुए हैं माइनस में हैं वो, तो उनके grade क्या है, वो F है चलिए हम इस test का जो है वो एक तरीके से हमने ये complete जो सामोहिक विसलेशन है, हमने वो किया test paper के अंदर कुछ questions के अंदर बच्चों की कुछ आपतियां थी यानि कि कुछ questions को वो बोल रहे थे कि वो गलत है इसके option wrong है तो मैं आपको बताना चाहूंगी कुछ questions के जो है वो option हमारे side से दो या तीन question के answers जो है वो लगाने में हमसे गलती हुई चूक हुई है और साथ question ऐसे हैं जिनको as it is answer लगाया गया है और हमारे समझ से ये questions सही हैं, options सही है बट आप उनको wrong बता रहे है तो ऐसे कौन से जो है विवादासपत प्रश्न है एक बार मैं प्रश्न भी आपनों को खोल के दिखा देती हूँ जिससे जितने भी students है जिनको doubt है वो इस doubt को जो है वो clear कर लेंगे चलिए starting से चलते हैं question number 2 की बात थी question number 2 पे आते हैं दो number क्या था चीक है question number 2 पे आते हैं question number 2 है best pink शब्द पुस्तकालियों में किसके लिए प्रयोग किया जाता है चीक है book circulation book एक मिनट मैं असको थोड़ा से side में करती हूँ reservation book exchange या फिर periodical management इसका जो answer है हमने जो है वो A लगा रखा था लेकिन इसका answer जो है वो B होगा क्या होगा इसका answer B होगा तो आप लोग एक बार note down कर लेंगे या अपने जहन में बिठा लेंगे जिनोंने भी इसका answer A दिया है हमने A इसको किया था ये हमारे side से जो है technical mistake हुई है इसका option क्या होगा B correct होगा ठीक है ये कौन सा question number है आपका question number 2 अब आए question number 24 पे question number 24 क्या था पुस्तिकाल है सुची का कौन सा स्वरोप real time interactive retrieval system कहलाता है ठीक है इसके अंदर A option जो है हमने डाला है देखे ये A option हमने डाला है और मैं आपको बताना चाहूंगी ये जो paper हुआ था second grade वाला इस paper के अंदर maximum questions ये मान के चलिए 80% library के question अमित किशोर सर की किताब से लिया गया है तो अमित किशोर सर की किताब में भी जो है वो ये option क्या दिया हुआ है इसमें A ही दिया हुआ है लेकिन आप लोगों में से जो है मेरे पास इस question के लिए आपती आई है तो एक बार आप लोग वहीं से clear कीजिए क्योंकि ये हमारे side से जो है सही है question ये जो है उस्तकाले सुची का कौन सा सोरूप real time interactive retrieval system कहलाता है इसका जो है correct answer जो है वो A है और हमने भी A लगा रखा है इसको आप check कर लेंगे अमित किशोर सर की जो किताब है उसके page number 130 पर question number ये है 26 ठीक है इस question को आप सर की किताब में check कीजेगा page number 130 पर question number 26 दिया हुआ है ठीक है चलिए next question में हम आते हैं अगला question था आपका 44 number 44 number का question है पुस्तकाले में भी पुस्तकाले सामगरी का वार्षिक सत्यापन किया जाता है और जो पुस्तके उपलब्द नहीं अन्यता जो अब उप्योग लायक नहीं है उसे संग्रह से निकाल दिया जाता है और इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है option है आपका stock out, wedding out, stock, verification या इन में से सभी देखते हैं हमने क्या answer इसका लगाया था हमने इसका answer B लगाया था और sir की book में भी जो है ये B option ही दिया हुआ है मैं इस पे भी लिख देती हूँ page number 170 पे आप जाएंगे और question number 24 है ये आप देख लीजेगा sir ने भी जो है वो B लगा रखा है इसलिए हमने भी यहां पे B लगाया था तो हमारे part से जो है ये सही जा रहा है अब अगर technical subject के अंदर कोई गलती है तो ये फिर book से हमारे पास गलत आ रहा है चले next question पे आते हैं question number 29 ग्रंथाले वर्गी करण से तातपर्य है विसिस्ट विशे तथा वर्ग संख्या ग्रंथ की विसिस्ट आकृती तथा ग्रंथ संख्या ज्यान वर्गी करण तथा ग्रंथ वर्गी करण और D option आ रहा है इन में से कोई नहीं इसका जो answer है C answer है हमने भी दे रखा है इसको आप मिला सकते हैं page अमित किशोर सर के page 32 पे question number 66 पे ये दिया हुआ है जिसका answer 3 दिया हुआ है तो from my side ये जो है correct है next आईए question number 46 परिसंचरण विभाग यानि कि circulation section द्वारा संपन किये जाने वाले कार्य है पुस्तकों का आदान प्रदान पुस्तकों का आरक्षण जुर्माना या विलंब सुल्क वसूली और D option दिया हुआ है उपरोक्त सभी इसमें देखते हैं हमने answer क्या लगाया है हमने answer D लगाया है ये है आपका question 46 इसका भी option जो है वो sir की book में D ही दिया हुआ है मैं आपको जो है बता देती हूँ page number 169 पे जाएंगे question number 12 आप खोलेगा option आपको D मिलेगा चलिए next आईए अगले question में आते है question 47 T.Q.M. सद्धान के प्रतिपादक है USA NARVE Academy of Management Reviews L. Urvick और F.W. Taylor यह है आपका question number 47 देखते हैं इसका answer क्या है चीक है इसका answer जो है sir की book में भी A दे रखा है और हमने भी A लगाया हुआ है इसको आप check कर सकते है page number 168 question number 4 ठीक है इसको आप वहाँ से check कर लिजेगा next आईए question number 49 49 पर हम आते हैं किसका कथन है write book for right use at the right time Melvin Dewey F.W. Dewey C.A. Culture S.R. Ranganathan 49 में आते हैं देखते हैं answer हमने क्या लगाया है हमने answer लगाया है C और sir की book में भी दिया हुआ है C ये आप देखेंगे page 172 का question number 61 है ये ठीक है चलिए next आईए question number 51 question number 51 पर आते हैं New York charging system के जन्मदाता कौन है C.A. Culture N.A. Brown James Duff Brown John Kottendama ठीक है इसका answer जो है हमने B लगा रखा है इसका answer लेकिन sir की book में जो है वो D दिया हुआ है ये हमारे तरफ से जो है वो क्या है technical error आया इस question में हमारे side से ये answer होगा बट हमने ये लगाया है तो ये question जो है वो हमारे side से ये गलत हुआ है next आते है question 42 sorry 86 question number 86 software को विभाजित किया जा सकता है system software, anupriyog software एवं utility software में system software एवं utility software में anupriyog software एवं utility software इसका A option ही क्या होगा correct होगा और इसको आप check कर सकते हैं page one sorry 237 number page पे ये है question number 42 ठीक है आप यहाँ पे इसको check कर सकते हैं 93 number का question है OCLC के स्थापना किस नाम से हुई थी Ohio College Library केंद्र Online Library Network Open Library Network Ohio Library Network देखते हैं हमने इसमें क्या option डाला था हमने इसमें option डाला था D और अगर मैं बात करूं कि सर की book में क्या है तो सर की book में जो है वो ए option दिया हुआ है तो ये हमारे side से जो है ये technical error है तो ये 10 questions थे question number 2, question number 24, 44, 39, 46, 47, 49, 51, 86 और 93 ये 10 questions थे 10 में से 3 हमारे side से technical error की वज़े से wrong है और 7 questions जो है वो आप कह रहे हैं कि wrong है लेकिन मैंने अमित किशोर सर की book से ये question लिया था उसमें हमारे side से किसी भी तरीके की कोई mistake नहीं है हमने वहाँ से सीधा उठाया है और यहाँ पे आपके test में जो है उसको use में लिया है तो अगर गलती है तो वो किताब में ही गलती है हमारे side से उन questions में कोई भी गलती नहीं है तो ये एक बार जो है वो clear कराना जरूरी है, last paper में भी कुछ objections बच्चों के थे, बच्चों ने मुझे बोला था और जिन लोगों ने पूरा correct किया था, जिनके पूरे के पूरे marks आ रहे थे, मैंने यहीं पे YouTube channel के वीडियो में ही request किया था कि जो भी students पूरा question जो है वो correct कर मेरे पास किसी भी तरीके का कोई phone call receive नहीं हुआ, किसी भी तरीके का कोई message, वो जो top rank के students थे, उनके side से कुछ भी receive नहीं हुआ, इससे ये पदा चलता है कि वो लोग किते irresponsible हैं, बहुत ही irresponsible behavior है, अगर आप top rank आते हैं, और अगर आप से इस तरीके के request की जाती है, social sites पे, especially YouTube अगर मैं आप से कह रही हूँ, और आप अगर मेरा test दे रहे हैं, आप एक अच्छे genuine student हैं, तो आपका ये उत्तरदाइत वो बनता है, कि आप अपना जो भी है, आपकी rank को जो है, अगर मैं justify करने को कह रही हूँ, तो आप justify करते, लेकिन आप में से किसी ने भी इसको justify नही किया, तो मैं ये मानती हूँ, कि जो top rank last time जो आए हुए थे, उन्होंने कुछ नंबरों से जो है, वो पहले करके, दिन दूसरे जो है, वो answers देख करके, उन्होंने टीपा है, ठीक है, क्योंकि अगर वो answers करते, तो कोई ना कोई तो contact करता, इत्ते सारे students थे, मैंने इत्ते सा जो है, यूटूब के जो है, वो चैनल पे, देव ने किया था, देव चौधरी, मैं को नाम ध्यान है, क्योंकि मैंने देखा था उस पे, especially, और जो जो questions देव आपने लिखे थे, मैंने उन questions को मिला करके, मैंने उनको जो है, यहां पे लेने की कोशिश की है, अब आप हम प्रवाइट करेंगे, उसमें कम से कम wrong answers नहीं जाएं, बहुत सारे students है, जिनके परसों, जो second grade का paper देंगे, तो अगर questions के option जो है, वो wrong किताबों में ही गलत आ रहे हैं, और आपको सही पता है, तो आप बता दिजेगा, हम PDF में उसको correct कर देंगे, और अगर किताब में सही है, आपके side से कोई गलती हो रही है, तो आप भी इसको clear कर लिजेगा, आप भी उसका सही जो है, वो तयार कर लिजेगा, चलिए हम लोग next आते हैं, अपने paper पे आते हैं, paper की analysis करते हैं, थोड़ा सा ranking पे हम लोग जाते हैं, हाला कि ranking जो है, वो बहुत बड़ा, एक तरीके स task हो गया है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आता, students ranking के पीछे इस तरीके की हरकतें क्यों करते हैं, fair ranking ले करके अगर आते तो, मैं तो वैसे भी आप लोग को gift नहीं दे रही, अगर आप bottom ranking में आ रहे हैं, जो minus marking वाले हैं, मैं तो उनको वैसे भी फांसी पे नहीं लटका रही पंके पे नहीं जूलारी, डंडे से नहीं माररी, कोडे नहीं बरसारी, ऐसी कोई सजा तो देने वाली नहीं हूँ, और जो top rank आ रहे हैं, मैं उनको trophy भी नहीं दे रही, 1100-500 रुपे भी नहीं दे रही, और कुछ teachers हैं, जो course free देते रहते हैं, third grade का course free देंगे top rankers को, second grade का course free देंगे top rankers को, इस तरीके से मैं तो कुछ भी नहीं दे रही, लेकिन फिर भी मेरे यां इस तरीके की होड पता नहीं क्यों लगा रखा है, समझ में नहीं आता है, चलिए हम first rank की बात करते हैं, चुकि ranking मैंने off किया था, तो मेरे पास ranking wise नहीं आया है, तो मैं यहीं पर mention कर चलूँगी है ना ranking को, first rank जो है वो शुरेश की है, इनके marks देखिए आप 284 marks है, अभी मैंने question आप लोगे सामने discuss किये थे, कितने question किये थे, 10 question किये थे, अगर उन 10 question को हटा दें, तो 280 marks के तो paper ही होते हैं, ठीक है, लेकिन इनके 284 marks बन रहे हैं, अब में को इनको भी लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि इन्होंने बहुत तगड़े तरीके से खिलवाड किया है, आते हैं, मैंने इनका ही शायद खोल रखा ही है, सुरेश यह देखो, यह मैंने सुरेश का जो है, वो report card खोल दिया, 284.70 इनके marks आ रहे हैं, out of 300, ठीक है, अब हमें ध्यान देना है, इनके report card की मैं analysis क्यों कर रहे हूं, ताकि इस तरीके का काम जो है, वो future में कोई और ना करे, क्योंकि यहाँ पर test series हम लोग चला रहे हैं, benefit के, students को benefit मिले, genuinely वो अपनी practice को समझ सकें, वो अपनी तयारी को समझ सकें, मैं एक platform provide कर रही हूं, मैं किसी भी तरीके से जो है, scholars को, ना तो कोई gift दे रही हूं, ना ही कोई trophy दे रही हूं, ना ही कोई medal दे रही हूं, और ना ही bottom वालों को कोई सजा दे रही हूं, मैं यह केवल और इसलिए कर रही हूं, ताकि students जो है अपनी preparation को समझ सकें, कि उनकी preparation किस level पर है, इन्हों ने ये जो 284 नंबर लिये हैं, ये 6 minutes 38 seconds में लिये हैं, 6 minutes 38 seconds में बात करूं, एक minute में होते हैं 60 seconds, 60 into 6 अगर मैं करती हूं, तो 360 seconds आते हैं, चीक है, इसमें 38 seconds में और add कर देती हूं, 397 seconds जो है वो total है, और 397 divided by, अगर मैं 150 questions करती हूं, तो 2.6, 4, 6, 6, 6, ये जो है second बनते हैं, यानि कि 2.6 भी छोड़िये, तो 3 seconds जो है वो एक question में लगते हैं, 3 seconds, 3 seconds तो मुझे लगता है कि अगर मैं इस screen को थोड़ा सा switch करना चाहूं, मैं pen को उठा के अगर यहां से यहां तक चलती हूं, मैंने यहां pen रखा है, उठाया, एक, दो, तीन, यहां तक आते 3 seconds खतम हो जाते हैं, यही होता है न, second का मतलब यही होता है न, यह pen मैंने उठाया, उठा करके मैं को अगर turn करके board तक जाना है, यह मैंने उठाया, एक, दो, तीन, खतम, क्या मैं question को पढ़ पाई, आप बताईए, क्या मैं question को पढ़ पाई, क्या मैं इसको समझ पाई, 3 seconds में एक question को करना, 3 तो मैंने लिखा है, 2.66 seconds में जो है किसी question को पढ़ना, पढ़ करके answer देना, 2.66 seconds केवल उसको टीपने में लग सकते हैं, आपको एक option, आपको बिल्कुल पता हो कि मैं को A पे ही करना है, then question पे गए, B पे ही करना है, C पे ही करना, आपको पहले से सब चिज़े पता हो, तो आप उस पे जो है, वो option को टिक कर सकते हैं, अगर मैं को ये question पढ़ना है, आप अपने घड़ी में देखिएगा कि कितने second में मैं इस question को पढ़ रही हूँ, जबकि मेरी English भी अच्छी है, मेरी Hindi भी अच्छी है, और मेरे concept भी बहुत अच्छे हैं, तो आप देखो मुझे पढ़ने में कितना time लग सकता है, चलिए मैं इसको पढ़ते चल रही हूँ, और मैं second जो है वो ऐसे ऐसे करते चलूँगी, हम count करेंगे कि कितने second में हमने question को पढ़ा, fumigation कार्य का समंध पुस्तकाले के किस कार्य में है, आदान प्रदान, संगरक्षन, सूची करण, प्रबंधन, कितना second हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा सेकंड मुझे लगे, अब उसके बाद पढ़ने के बाद मैं थोड़ा सा रुकूंगी, चार, पांच सेकंड तो रुकूंगी ही, कौन से option पर टिक करना है, चार, पांच सेकंड रुकने के बाद मैं एक option पर टिक भी लग गयार, 22 सेकंड लग गये, इसको बहुत जल्दी-जल्दी करो, तो भी 15 सेकंड लग जाएंगे, 10 सेकंड भी लगेंगे, आप कैसे 2 सेकंड में, जो है, वो किसी question का answer दे रहो, जबकि कई question ऐसे थे जो लेंदी दिये गये थे, लेंदी questions भी थे, उनको आपने कैसे किया तो इस तरीके का जो है, वो काम ना करें, ये बिलकुल भी अच्छा नहीं है, सुरेज जी, ये जो काम आपने किया है, आपका number भी मेरे पास है, मैं चाहूं तो आपसे personal बात कर सकती थी, लेकिन मैं ये एक बार दिखाना चाहती हूं हर एक student को, कि हम ये जो test है, इस चीज क आप लेकर के बैठे हूं है, इस जगे से जो है, आपका कोई वास्ता नहीं है, आपको कुछ भी नहीं आता है, लेकिन आप इस जगे को लेकर के बैठना चाह रहे हैं, यहां बैठ जाओगे, क्योंकि यहां तो जबरदस्ती ले ली ना जगे तुमने, लेकिन RPSC में कैसे बैठ पाओगे, RSMSSB में कैसे बैठ पाओगे, नहीं बैठ पाओगे, तो बात वही होती है, कि जहां जहां पे आप अपने आपको मन को मनाते हैं, कि हम टॉपर हैं, हम टॉपर हैं, और जब actual examination आता है, तो टॉपर तो छोड़ो bottom में भी नहीं आते हैं, आप selection में ही नहीं कुछ इसी तरीके के समय का calculation इनका बैठ रहा है, इन्होंने 300 questions जो है 13 मिनट में किये हैं, अब मुझे नहीं पता इनका क्या हिसाब किताब है, इन्होंने genuinely किया है, या इन्होंने देख करके किया है, बड़ अगर आप लोग ये तरीके अपना रहे हैं, तो ये तरीका बिलक करना चाहते हैं, चलिए हम सुरेश को जो है वो छोड़ते हैं ranking से, हम आगे चलते ranking की बात करते हैं, राजेश से चुरू करते हैं, राजेश नमबर वन, अक्षय नमबर टू, रजत नमबर त्री, हेमेंद्र नमबर फोर, गगन गिल नमबर फाइव, ये जो है वो फाइव तक हैं, गगन तक, देन, प्रशांत नमबर 6, अभी 7, विरेंद्र पंचोली 8, संदीब 9, अनिल कुमार मीना 10, ठीक है, ये हमारे टॉप रैंकर्स हैं, अनिल कुमार मीना तक टॉप 10 रैंकर्स हैं, इसके बाद कि जो है, मैं केवल ऐसी ही बोल देती हूं, निकी 11 नमबर प जितेंद्र 13, गोपाल 14, विजेंद्र 15, भजरंगी विश्नोई 16, सुरेश कुमार 17, राम दियाल 18, प्रकाश 19, मुकेश चौदरी 20, मदन 24, दिनेश गुधारा 22, पीके यादो 23, कुशल मीना 24, सुमन 25, सुमेर सिंग 26, आशापुरी 27, समता दाधिक्ष 28, सुरेंद्र केद 29, SMK 30, G2 रासिंगराठोर 31, शेरिपाल सिंग 32, देव 33, पुकराज सिंग 34, सुरेश कुमार 35, रिंकु कुमार 36, संतोष 37, संजे मिना 38, राजेश 49, रेनु दलाल 40, मिलन भर्ट 41, सुरेश गुजर 42, सतनाम 43, और दयाराम 48 यह यहां तक के हमारे स्कोरर जो है वो A ग्रेड वाले हैं, ठीक है, 48 रैंकिंग तक, रैंक 1st to 48 जो है वो क्या है, हमारे A ग्रेड वाले हैं, और इसके बाद की रैंकिंग जो है, मैं इसमें अनाउंस नहीं करूंगी, जिनको चाहिए होगा, वो मुझसे पूछ लिजेगा मैं आपको बता दूंगी, अपन इसमें इतना ही केवल रखेंगे, और बाकी जो है, next Wednesday, यानि कि coming Wednesday को आने वाले बुद्वार को जो है, librarian subject का net से सम्मंदित, यानि कि UGC या NTA की तरब से जो net GRF की परिक्षा और्गनाईस कराई जाएगी, उससे सम्मंदित टेस्ट होगा, तो जितने भी students हैं, आप सभी लोग test दीजेगा, हो सकता है, part A, compulsory, आप जो net का exam देंगे, जो appear होंगे, उनके ही use के लिए हो, बड़ जो बाकी के 100 questions हैं, वो सभी के लिए हर competitive exams में use में आने वाले हैं, तो आप सभी बढ़ चड़के आगे वाले test में भी हिस्सा लीजेगा और best of luck, अच्छे से तियारी करके दीजेगा, इस तरीके के काम मत कीजेगा, just a disappointment हो, students भी आपस में जो है, एक होता है, demoralize हो जाते हैं, इन सब कामों से, और हम लोग जो है, जो test organize कराते हैं, कही न कहीं हमें लगता है कि हम मेहनत कर रहे हैं, आपको help करने के लिए, लेकिन आप हमारे साथ धोखा कर रहे हैं, तो हमें भी अच्छा नहीं लगता है, इस तरीके के रवये से, इस तरीके के बरताओं से, तो कृपया ऐसा ना करें, आप अगर zero number भी लाएंगे, तो मैं उसको भी appreciate करूँगी, क्योंकि वो आपकी अपने खुद का initiation होगा, वो आप कुछ नहीं करेंगे, आप अपने आपको जाचेंगे, और ये test जो है, आपको जाचने के लिए है, तो आप अच्छे से तियारी कीजिए, अच्छे से test दीजिए, जिन लोगों को दो अगस्त को exam देना है, second grade librarian के लिए, उनको मेरी तरफ से धेरो शुप काम ना है, all the best, बहुत कम है, और students जो है, appear होने वाले जो है, वो अधिक हैं, तो आप उस ही साब से paper करें, thank you so much. Thank you so much, bye.